आए फिर से एक बार आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपग गएकर में बनो विकार सेख्सरोग सम्मोहन तथा वेस्टनमुगी तग्यों महाराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूं सबके लिए मानसिक स्वास्तिय और वेस्टनमुक्त भारत यह हमारा विजन है हमारी है दो हॉस्पिटल से जहां हम लोगों को इसारों के साथ में और इसारों के अलावा जिसे भरती करते हैं उनका इलाश करते हैं हमारे नीचे नंबर दियें वहां आप कौंटक करके ऑनलाइ नहीं होता जली भागते रहता है दिरुदर हम क्या करते जो नहीं करना चीए वो करते रहते जो करना चीए तो लोग तीवी देखेंगे मीठा नहीं कहना चीए तो लोग मीठा घाएंगे मतलब जो नहीं करना चीए वो करेंगे जो करना मतलब जो करतव पूरती हमारी जो काम स निश्टा से नहीं करेंगे लोग जो मन करता है वैसा करते रहे हमारा मन जो है न वो एक बेलगाम घोड़ा है वो घोड़ा कहीं भी भागते रहता है और उसको कंट्रोल कैसे करना उसके बारे में मैं आज बताने वाला हूं भगवान कृष्णों ने भगवागीता में बोला ह मकर शर्त जिये है कि जवान लगाएंगे उसके बाद में भगवान का नाम दिमाग में ने आनाचे ήसा बोलने के बाद में वगवान का नाम आधा तो पर देल लगाना पड़्यका उसके बचालू बच रहा जो मतलब जो नहीं करना चीए, उस मन को बता दिये कि यह मत कर, वो मत कर, तो वो करेगा, जैसा किसने बोला कि मीठा नहीं खाना चीए, और मैं आज मीठा नहीं खाऊंगा, तो बार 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 वही मन में आएंगा कि मीठा खाना चीए, मीठा खाना चीए, तो जैसा हमारा मन जो है वो बेलगाम घोड़ा है और हम वो घोड़े के उपर घोड़ सवार करके हैं मतलब हमारा conscious mind जो है वो घोड़ सवार अंतर मन जो है वो बेलगाम घोड़ा है अभी उसको कंट्रोल कैसे करना वो भगवत गीता में भगवान कृष्णा ने बोला हुआ है वो मैं भी आपको बता हूँगा भगवान कृष्णा ने बता हुआ है कि आपको सफलता पाने के लिए और मन को कंट्रोल में रखने के लिए बार-बार प्रयास करना पड़े कोई भी चीज की प्रैक्टिस करनी पड़े एक उधान के तौर पे आपको एक कहानी सुनाता हूँ कि एक नाई था उसके दो बेटे थे एक बेटा जो था बड़ा वाला वो बहुत ही अच्छी कटिंग कर सकता था मगर उसको आदब थी शराब पीने की दूसरा जो लड़का था उसको कटिंग अच्छी नहीं जमती थ चोटे वाले भाई के पास में लोग जाते नहीं थे मगर बड़े वाला जो था वो शराब पीते-पीते उसका धंदा पूरा खलास हो गया काम बरावर नहीं करता था बाद में और द Tarud सा जो था उसको कोई गलट आदत नहीं थी मगर उसने क्या देडिक बंटने भगवत गीता में बोला हुआ हूँ है '' कि जो भी आपको करना है, मन को गश्फील मिलाने का है, तो उसकी लिए आपको Soyma श्फीलीज मीन परवा बंद कम दयाओं तो मिलनेन वह ऐसके ह sic तो भी अपको करना है? कि समझें आपको एक्जरसाइज आपको आपका जो अंतरमन नहीं करने दे रहा है उन नहीं करवाता है एक्जरसाइज गोलता नहीं आज जान दो आपको निरंतर प्रैक्टिस करके प्रैक्टिस करके प्रैक्टिस करके अंतरमन को प्रैक्टिस करने पड़ेंगे हैबिट डाल होगा पहला टेकनिक भगवान कृष्णा के उसी टेकनिक जो बताई है वो है डिटैश्मेंट डिटैश्मेंट मतलब वैराग्या या कोई भी चीज की मुह या माया नहीं रखना चाहिए इसका ही मतलब यह हो गया है कि आप निरंतर काम करते रहो और रिजल्स के ऊपर ध्यान मतलब आप एकदम फुली कमिटेड है और कर्म करो सल की चिंता मतलब क्या होता है कि आप यदि कर्म करते रहते हो और आपका मौ माया जो है रिजल्स के प्रतिकी मुझे यह रिजल्स चाहिए वहाँ है आपका अटेश्मेंट होंगा तो आपका काम नहीं होगा एक्जाम पर और बार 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 वही उसका मत जो है ऊदर चाहिएगा और यह पढ़ें जो करना है बाजी में हो जाएगा वो क्या कर सकता है कि टीचेब उस समय वहाँ पढ़ाय करने ना बच्टेफएवे वह जो टीवी का जो वसको तॉपिक बदर रहा है ऐसा कुछ तभी करेगा कि वह जो मुह है कि TV देखना है TV देखना है वह मुह से दूर हो जाएगा इसकर मतलब यह हो गया हैै कि आप जो कर्मों वह थे पूरा कर्म करते हो और वारग्य मुह माया रिजुति किना रख्ते हो और आपका पूरा 101 परसेंट एक सो अक टकाप पूरा ख्याल आपके कर्मों के उपर दे रहा है तो आप के मन कान्ट्रों में ऊपर रहे-इंद निक्स है जिसका आप यदि इस्तिमाल करते है तो डेफिनेटल अपना अंतरमन जो है वो अपने कंट्रोल में रहेगा तो सेकंड इसमें आपको यह देखना है कि वैराज्य कैसा रहेगा मतलब जादा उसमें अंदर ने ऑपना मन जा रहा है तो निकालने का है और एटेश्मेंट निकालने का रहेगे और आप दुसरा कर्म करके तो यह दूसरी टेक्निक आपको यह टेकनिक से डिपिनेटली अपना अंतर मन यो है वो गांट्रोल में आप ला सकते हो और जिंदगी में सफलतां पा सकTें े तनते हुए दियो लोगों को शेर करके हमारा जो भी जूर के मुझे झाल